दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 10 से 15 मिनट के अंदर आपकी ये सब्जी बनके तैयार होगी, वो भी बिना सब्जी के, जिसको देख के खा के कोई नहीं पहचान पाएगा कि इसको हमने बनाया है बेसन से, जो कि बहुत बहुत टेस्टी बनती है। सबसे पहले हम बनाएंगे करी का मसाला, जिसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत टेस्टी बनती है। तो यहाँ दो प्याज लिया है लंबे स्लाइस में कटा हुआ, दो टमाटर लेंगे, इसको बाद में कट कर लेंगे, और दो हरी मिर्च ली है तीखेपन के लिए। कढ़ाई में ऐड कर देंगे पहले हम दो चम्मच तेल। जब तेल गर्म हो जाएगा इसमें ऐड करेंगे खड़े मसाले टेस्ट को बढ़ाने के लिए। दो सूखी लाल मिर्च, आधा चम्मच जीरा लिया है, चार लौंग है, दो काली इलायची ली है, तीन हरी इलायची है, एक टुकड़ा दालचीनी का है, एक तेज़पत्ता है, थोड़ी सी हींग है। आप खड़े मसाले डालिएगा, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है ग्रेवी के अंदर। सबको फ्राई कर लेंगे। खड़े मसालों की तो बात ही कुछ और होती है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम प्याज हरी मिर्च को। प्याज को डालने के बाद इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेंगे ताकि प्याज का जो कच्चापन है ख़त्म हो जाए और इसका जो स्मोकी फ्लेवर है ना वो आ जाए। तो ये देखिए मैंने प्याज को एकदम अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लिया है। इस तरीके से फ्राई करने के बाद इसमें ऐड कर देंगे हम एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट और साथ में सूखे मसाले ऐड करेंगे जो कि बहुत ही बेसिक है। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधे चम्मच सब्जी मसाला, एक चौथाई हल्दी पाउडर, आधी चम्मच नमक लिया है, आधी चम्मच काश्मीरी मिर्च का पाउडर है ग्रेवी में कलर लाने के लिए, सबको डाल देंगे। और साथ में ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी ताकि सूखे मसाले जल ना जाएं। अच्छे से भून लेते हैं ताकि जो प्याज है ना वो मसालों के साथ में घुल मिल जाए। और ये देखिए यहाँ अच्छे से भून लिया मसालों को, मसालों ने तेल भी छोड़ दिया है, मतलब मसाला अच्छे से भून गया है और बहुत अच्छी महक भी आ रही है इस टाइम पे मसालों की। अब इसमें ऐड कर देंगे हम दो टमाटर बारीक कटा हुआ, अच्छे से मिला देते हैं। और साथ में ऐड कर देंगे हम टेस्ट को बढ़ाने के लिए आधी चम्मच हमारा गरम मसाला। तो ये होममेड गरम मसाला जो कि बहुत टेस्टी बनता है, अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ पे सभी मसालों को मैंने काफ़ी अच्छे से भून लिया है, लेकिन टमाटर प्याज खड़े खड़े तो इसमें ऐड कर देंगे हम एक कप पानी। अब यहाँ ग्रेवी नहीं बना रहे हैं, हम क्या करेंगे पानी डाल के मसालों को मिला देते हैं और कवर कर देंगे ताकि जो मसाले हैं पानी के साथ में मिल जाएं और एकदम नरम से हो जाएं, खड़े खड़े ना रहें। तो तीन से चार मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पे ढक्कन लगा के छोड़ देंगे। तो बेसन की वड़ी बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कप बेसन, नाप से कहें डेढ़ सौ ग्राम है। अब इसमें ऐड कर देंगे खड़े मसाले, आधी चम्मच जीरा, एक चौथाई हल्दी पाउडर, एक चौथाई गरम मसाला, आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच कसूरी मेथी, थोड़ी सी हींग डाल देंगे और साथ में डाल देंगे नमक आधी चम्मच। और एक चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है home made ginger garlic paste, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और एक चम्मच तेल, ताकि जो बेसन है ना वो हार्ड ना हो, नरम से रहे। सबको मिला देते हैं।
तो आज हम बनाने वाले हैं बेसन की वड़ी। तो इसके लिए हम डो बनाएँगे, ना बहुत हार्ड रहेगा, ना बहुत सॉफ्ट रहेगा। तो हमको ध्यान रखना है कि बेसन बहुत ही कम पानी सोख करता है तो पानी आप बहुत धीमे धीमे ऐड करिएगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ एक चम्मच डाल दिया है, अच्छे से मिला देंगे। अगर आपको लगे बेसन बहुत गीला सा हो गया है तो आप इसमें बेसन ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और ये देखिए मैंने यहाँ पे डो बना के तैयार कर लिया है। ये ना बहुत हार्ड है, ना बहुत सॉफ्ट है, बीच का है। बहुत हार्ड रहेगा, ग्रेवी अंदर नहीं जाएगी और बहुत पतला हो जाएगा डो तो बड़ी बन नहीं पाएगी। तो ये देखिए तो ये देखिए हाथों को साफ़ कर लिया है। अब छोटी बड़ी जैसी बड़ी आपको तोड़नी तोड़ लीजिएगा। बहुत ही मज़े की बनती है, ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए सभी बड़ी को तोड़ लिया है। कुछ छोटी कुछ बड़ी सी हैं, लेकिन बहुत ही मज़े से बनी हुई हैं। तो यहाँ पे जो वड़ी है बनके तैयार हो गई है। अब इनको हल्का सा हम फ्राई कर लेंगे। तो इनको हमें सेलो फ्राई करना, डीप फ्राई नहीं करना है। और यहाँ पे गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम कर दिया है, लो टू मीडियम के बीच में है, ताकि कच्चापन ना रहे अंदर तक। तो ये देखिए बड़ी हल्की सी फ्राई हो गई, टर्न कर देते हैं। लगभग तीन चार मिनट के लिए फ्राई करेंगे ताकि जो वड़ी हमारी है वो अंदर तक हार्ड ना हो। हार्ड हो जाएगी ना तो वड़ी हमारी अंदर तक ग्रेवी को सोख नहीं कर पाएगी। तो ये देखिए मैंने वड़ी को फ्राई कर लिया है। बाहर से क्रिस्पी है, अंदर तक पक गई है, लेकिन अंदर से हार्ड नहीं हुई है। तेल से निकाल लेंगे। तो वड़ी मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊँगी कि टेक्सचर देखिए आप कैसा है। ये देखिए, तोड़ने के बाद बाहर से क्रिस्पी है, अंदर से अच्छे से पक गई, कच्चापन नहीं है मतलब हल्की सी ये खुरखुरी सी है मतलब ग्रेवी को सोख कर लेंगी, ऐसी बनी है। हार्ड रहेगी तो ग्रेवी सोख नहीं कर पाएगी। और यहाँ पे इतनी देर में देखिए जो मसाला है वो भी अच्छे से पक गया है। तो यहाँ पे तीन चार मिनट के लिए मैंने ढक के मसालों को छोड़ दिया था बिना खोले, ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से पक जाए, नरम हो जाए। तो मसाले पक गए हैं, लेकिन मसाले भी खड़े खड़े हैं तो हम हल्का सा कलची से मैश कर देंगे ताकि जो मसाला है ना वो घुल सा जाए, खड़ा खड़ा ना लगे खाने में। और ये देखिए बस एक मिनट के लिए मसालों को मैश कर दिया तो यहाँ जो मसाला है वो एकदम अच्छे से घुल गया है, एकदम परफेक्ट। और बहुत बहुत अच्छी खड़े मसालों की जो मसाले में सूखे डाले उसकी बहुत अच्छी महक भी आ रही है। तो यहाँ पे हमारा करी का जो मसाला है बनके तैयार हो गया, एकदम परफेक्ट, बहुत टेस्टी लग रहा है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम ग्रेवी के लिए पानी। तो दो कप पानी डालेंगे ताकि जो बेसन है वो ग्रेवी को अच्छे से सोख कर ले और ग्रेवी कम भी ना हो। अच्छे से मिला देंगे। बेसन की सब्ज़ी जो होती है वो ग्रेवी बहुत सोख करती है, तो ग्रेवी ज़्यादा ही डाल दीजिएगा स्टार्टिंग में। अब इसमें ऐड कर देंगे हम वड़ी, ग्रेवी जब उबलने लगे तब डालेंगे। कई बार ऐसा होता है ना कि घर में सब्ज़ी नहीं होती है या होती भी है तो सब्ज़ी खाने का बनाने का मन नहीं कर रहा है, कुछ अलग सा खाने का मन करता है ना, तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही आसान है, बहुत टेस्टी है।
तो ये देखिए वड़ी को मैंने मिला दिया ग्रेवी के साथ में। गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और चार से पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे ताकि जो वड़ी है ना वो ग्रेवी को सोक कर ले अंदर तक। गैस को बंद करने के बाद एक मिनट के बाद ढक्कन हटाएँगे। तो ये देखिए सब्जी की रंगत देखिए कितनी मज़े की लग रही है। देख के कोई पहचान नहीं पाएगा कि ये वेज है कि नॉन वेज है, जबकि हमने बनाया बिना सब्जी के। बहुत ही मज़े की बनती है और जो ग्रेवी बनाई हमने तो वो बहुत बहुत टेस्टी है। तो यहाँ पे हमारी बिना सब्जी की बनी हुई बेसन मसाला वड़ी बनके तैयार हो गई है, जिसको आप रोटी से खाइए, चावल से खाइए, नान से खाइए, घर में मेहमान आने वाले हो तब बनाइए, सबको ये बहुत पसंद आएगी। सब आपसे रेसिपी पूछेंगे आपने बनाई कैसे है। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आती है फ्रेंड्स तो करना क्या है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। चैनल पे नए हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं फॉलो कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नई रेसिपी के साथ में। अभी के लिए thank you, take care and bye bye.
आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka Kitchen Zone.